नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कि सपने में बाजार को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है और निकट भविष्य में आपको इस सपने के क्या परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं अपने प्रश्न के उत्तर पर। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र और स्वप्न विज्ञान के अनुसार सपने में बाजार को देखने का मतलब लाभदायक माना जाता है। अगर आप सपने में बाजार देखते हैं तो ऐसा सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आप शॉपिंग के लिए कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं और आप अपने लिए और घर के सभी सदस्यों के लिए कपड़े और गहने जैसी कई चीजें खरीदने वाले हैं। इसलिए आपको इस सपने से खुश होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप सपने में खुद को बाजार जाते हुए देखते हैं तो ये भी एक शुभ सपना माना जाता है। बाजार जाने का सपना आपके लिए इस बात का संकेत होता है कि आप अपने परिवार के साथ घूमने के लिए किसी मनचाही जगह पर जाने वाले हैं। आने वाले दिनों में आप ऐसी जगह घूमने जा सकते हैं जहां आप बरसों से जाने का प्लान कर रहे थे। आने वाले दिनों में आप कहीं अच्छी जगह घूमने जा सकते हैं जिसकी यात्रा में आपको बहुत आनंद आने वाला है। दोस्तों, यदि आप बाजार में भीड़ देखते हैं तो ये सपना व्यवसाय में कंपटीशन या नौकरी में प्रमोशन की प्राप्ति के लिए कंपटीशन होने का इशारा करता है। ऐसे में आपको सकारात्मक होना चाहिए और आपको अपने मनोबल को और मजबूत बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ये कंपटीशन चुनौतियों से कम नहीं होगा, इसलिए आपको चुनौतियों का सामना डटकर करना चाहिए और उस पर विजय हासिल करनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप सपने में खुद को बाजार से कुछ खरीदारी करते हुए देखते हैं तो ये सपना बताता है कि आप अपने लिए आभूषण या सोने की कोई चीज जैसी महंगी वस्तु लेने वाले हैं। ऐसा सपना इस बात का भी इशारा करता है कि आने वाले दिनों में आप अपने लिए गाड़ी या घर जैसी महंगी चीज भी खरीद सकते हैं। इसलिए आपको इस सपने के दिखाई देने से खुश होना चाहिए। दोस्तों, बाजार घूमने जाने का सपना भी शुभ माना जाता है। ऐसा सपना बताता है कि आप अपने सभी दोस्तों के साथ घूमने के लिए कहीं बाहर जाने वाले हैं और यह यात्रा यादगार होने वाली है, इसलिए आपको इस सपने से खुश होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप सपने में खाली बाजार देखते हैं तो ऐसे सपने का मतलब भी अशुभ माना गया है। आने वाले दिनों में आपके कार्य में या आपके व्यवसाय में मंदी आ सकती है। आपका कारोबार ठप हो सकता है। ऐसे में आपको विशेष तौर पर अपने कारोबार या नौकरी पर ज़्यादा ध्यान देना आवश्यक होता है। दोस्तों, यदि आप सपने में बाजार के बीचों बीच अपनी खुद की दुकान खोलते हैं तो ये सपना लाभदायक माना जाता है। ऐसा सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आप कोई बड़ा कार्य करने वाले हैं।
और इस कार्य से आपको भरपूर लाभ होने वाला है, इसलिए आपको इस सपने से खुश होना चाहिए। दोस्तों, बाजार में आग लगने का सपना देखना दुर्भाग्यपूर्ण माना जाता है। ऐसा सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आपके परिवार में दरारें पड़ सकती हैं। आप आपस में एक दूसरे से लड़ सकते हैं। ये सपना आपके पारिवारिक रिश्तों में खटास उत्पन्न होने की सूचना देता है, इसीलिए ऐसा सपना दिखाई देने के बाद आपको शांति बनाए रखने की कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप बाजार में खो जाते हैं तो ये सपना आपके लिए सफलता की राह से पीछे हटने का संकेत माना जाता है। ऐसा सपना बताता है कि आप सफलता की राह से दिशाहीन हो सकते हैं और आपका ध्यान भटक सकता है और इसके कारण आपको असफलता प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप सपने में बहुत बड़ा बाजार देखते हैं तो ऐसा सपना शुभ माना जाता है। ऐसे सपने के अनुसार आने वाले दिनों में आपको अपने जीवन की अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी प्राप्त हो सकती है, इसलिए सपने में बहुत बड़ा बाजार देखना शुभ माना जाता है। इसलिए आपको इस सपने के दिखाई देने से खुश होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।